neelam''s kitchen में स्वागत है आपका। वेज रेसिपीज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आज हम बनाने जा रहे हैं Amritsari Stuffed Kulcha। आज हम आलू की स्टफिंग वाला कुलचा बनाएंगे और वो भी बिना ओवन के। हम इसे डायरेक्ट तवे पर ही बनाएंगे और ये बहुत ही अच्छा बनेगा, अंदर से मॉइस्ट, सॉफ्ट और बाहर से एकदम क्रिस्पी। ये देखने में जितना सुंदर दिखाई दे रहा है, खाने में भी उतना ही अच्छा और करारा है। ये देखिए, क्या आपने ये आवाज़ सुनी? ये जो क्रिस्पीनेस है इस कुलचे की, तो हम इस कुलचे को बहुत ही आसान recipe से बनाएंगे। आप इस recipe को ज़रूर देखें और इसे ज़रूर ट्राई करें। ये देखिए, कुलचा अच्छे से पक चुका है और इसके अंदर लेयर्स भी कितनी सारी हैं और साथ ही स्टफिंग भी पूरी भरी हुई है। तो recipe को शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने दो कप मैदा लिया और साथ ही लिया एक कप आटा। आप चाहें तो तीन कप मैदा ही ले सकते हैं। उसमें थोड़ा सा हमने सॉल्ट डाला और साथ ही डाला one fourth teaspoon baking powder और दो चम्मच घी। हमने यहाँ पर बेकिंग पाउडर यूज़ किया, बेकिंग सोडा यूज़ नहीं करेंगे, वो ज़्यादा हार्ड होता है। अब मैंने दो चम्मच दही डाली और हाथ की मदद से इसे मिला लेंगे और सबको अच्छे से मिलाने के बाद अब हमें इसका एक सॉफ्ट डो बनाना है। हमें एक आटा गूंदना है इसका, तो हम थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे ताकि ये ज़्यादा गीला भी ना हो और हमें ज़्यादा टाइट आटा भी नहीं गूंदना है। तो इसी तरह से हम सारे आटे को लेके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। लगभग एक कप के आसपास पानी लगा होगा इसके अंदर। अब ऊपर से एक चम्मच मैंने घी डाली और आटे के ऊपर अच्छे से लगा लिया। चार से पाँच मिनट तक इसी तरह से आपको आटे को गूंदना है और ये एक सॉफ्ट डो बन के तैयार है। अब हम इसे ढककर पंद्रह मिनट के लिए अलग रख देते हैं और आइए तब तक बनाते हैं हम अपनी स्टफिंग। स्टफिंग बनाने के लिए मैंने एक बोल लिया और अब मैं यहाँ पर तीन मीडियम साइज के उबले हुए आलू लूंगी। जो हमने आटा गूंदा है उसके लिए तीन आलू बहुत हैं। अगर छोटे आलू हैं तो आप चार ले सकते हैं। उसको आप मैश कर लीजिए या फिर ग्रेट कर लीजिए। ग्रेट करने से ये ज़्यादा स्मूथ बनेगी स्टफिंग और फटेगा नहीं हमारा कुलचा। अब मैंने यहाँ पर दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, साथ ही एक चम्मच नमक, एक चम्मच धनिया पाउडर और साथ ही एक चम्मच गरम मसाला डाला, एक चम्मच चाट मसाला और आधा चम्मच लाल मिर्च और साथ ही थोड़ी सी कसूरी मेथी। अब हमारी स्टफिंग रेडी है। हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। स्टफिंग को एकदम स्मूथ रखना है। पंद्रह मिनट हो चुके हैं तो अब हम आटा ले लेते हैं। देखिए आटा काफी सॉफ्ट हो चुका है। अब हमें इसे फैलाना है। तो आटे को फैलाने के लिए चाहे आप हाथों की मदद से फैला लीजिए, चाहे आप इसको बेलन की मदद से फैला लीजिए। ये देखिए अच्छे से फैल चुका आटा। अब हमने यहाँ पर दो चम्मच बटर लिया है। रूम टेम्परेचर पे बटर ठंडा नहीं होना चाहिए और पिघला हुआ बटर भी हम नहीं लेंगे। तो ये रूम टेम्परेचर पे बटर लिया है। इसे पूरे आटे पर अच्छे से स्मूथली एक लेयर में फैला लेना है। सब साइड से बराबर होना चाहिए। थोड़ा सा बटर बच गया, मैंने उसे साइड में रखा। अब मैं इसको इस तरह से फोल्ड कर रही हूँ पूरे आटे को कि इसकी तीन लेयर्स बन जाए।
तो अभी हमारे आटे में तीन लेयर्स बन गई, मैं उसको प्रेस कर लूँगी और इसको दोबारा से थोड़ा सा फैला लूँगी। अब जो बचा हुआ बटर था और उसमें थोड़ा सा और बटर मिलाकर मैं एक और लेयर बटर की इसके ऊपर लगा रही हूँ और फिर से हम इसको कर लेंगे फोल्ड। तो ये देखिए, यहाँ पर हमने छह लेयर्स बना ली हैं इस तरह से आटे को फोल्ड करके और आटे को थोड़ा सा स्मूथ कर लेंगे, इसलिए आटे को दोनों हाथों की मदद से इवनली दबा लेंगे और जहाँ से आटा खुला हुआ है, जहाँ से हमने फोल्ड किया था, उसको उंगली और अंगूठे की मदद से इस तरह से दबा दबा कर मैं स्मूथ कर लूँगी। पूरे आटे को एंड तक इसी तरह से करना है। जब हमने ऐसे स्मूथ किया तो हाथ से प्रेस कर दिया और अब इसको गोल गोल घुमा लेंगे ताकि आटा इवन हो जाए। अब इस तरह से गोल घुमा हम इसको चाकू की मदद से चार बराबर हिस्सों में काट लेंगे। यहाँ पर इस आटे से हम आज चार कुलचे बना रहे हैं तो इसलिए इसको बराबर चार हिस्सों में काट रहे हैं। आटे का जो हम लोई लेंगे वो थोड़ी सी मोटी होती है, तो इसीलिए इसमें से सिर्फ चार कुलचे बनेंगे। ये देखिए मैंने एक पीस लिया, देखिए कितनी परफेक्ट लेयर्स आई हैं जहाँ पे हमने बटर लगाई थी, ऊपर से हाथ की मदद से इसको प्रेस कर लिया और अब हम एक स्मूथ लोई बना लेंगे। साइड से कहीं से खुला हो तो आप उसे बंद कर लें और इसी तरह से गोल घुमाकर इसे बड़ा कर लें। आप चाहें तो इसे बेलन की मदद से भी कर सकते हैं। इसी तरह से मैं अब सारे पीसेस को करूँगी। इसकी लेयर्स बहुत अच्छे से निकल के आई हैं तो इसीलिए कुलचा बहुत अच्छा बनेगा और उसमें काफी सारी लेयर्स भी आ जाएँगी। तो इसी तरह से अब हम चारों पीसेस को कर लेंगे। ऊपर से ही इसे दबाना है, साइड से दबाकर आप गोल नहीं घुमाएं वरना इसमें लेयर्स नहीं आ पाएँगी। और चारों पीसेस को इस तरह से करने के बाद अब हम बनाएँगे कुलचा। कुलचा बनाने के लिए अब मैं एक पीस को इस तरह से ले लूंगी और हाथ की मदद से उसे थोड़ा सा फैला लूंगी। मैं फिर से बता रही हूँ कि अगर आप चाहें तो इसकी डायरेक्ट बेलन की मदद से भी आप इसे बेल सकते हैं। मैंने यहाँ पर इसे हाथ की मदद से ही फैला लिया, थोड़ा सा स्मूथ कर लिया और स्मूथ करने के बाद अब मैं इसमें रखूंगी स्टफिंग जो हमने अभी आलू से बनाई थी। हमारी स्टफिंग ज़्यादा पतली नहीं होनी चाहिए, जो आलू हमने बॉईल किए हैं वो परफेक्टली बॉईल होने चाहिए, ज़्यादा पतले नहीं होने चाहिए। अब हम इसको ऊपर से बंद कर लेंगे। देखिए इस तरह से अच्छे से बंद किया मैंने और हाथ से दबा दिया, पिछली तरफ से भी थोड़ा सा दबा दिया, थोड़ा सा इसी तरह से फैला लूंगी मैं बेलने से पहले, ताकि स्टफिंग चारों तरफ अच्छे से चली जाए। अगर कहीं से खुल रहा हो तो आप उसे पहले ही अच्छे से बंद कर लें। अब हम इसके ऊपर सूखा आटा लगाएंगे दोनों तरफ और जिस तरह से हम एक पराठा बेलते हैं उसी तरह से इसको बेल लेंगे। हमें सॉफ्ट हाथों से बेलना है, ध्यान रखते हुए कि किसी भी तरफ से स्टफिंग ना निकले। ये देखिए मैंने इसे एक साइज में बेल लिया, ज्यादा छोटा कुलचा नहीं बना रहे हम। देखिए कितना मोटा है ये।
और इसी तरह से इतना ही मोटा रखेंगे इसे, इसका साइज एकदम परफेक्ट बन चुका है। तो अब हम इसके ऊपर लगाएंगे पानी। मैंने यहाँ पर लगभग दो चम्मच पानी लिया और अच्छे से इस पे लगा दिया। अब उसके ऊपर हम लगाएंगे फ्रेश मेथी की पत्तियां जो हमने साफ करके अच्छे से धोकर काट कर इसके ऊपर लगाई और साथ ही थोड़ी सी कलौंजी। हाथ से इसको दबा देंगे ताकि अच्छे से चिपक जाए। उसके बाद हम इसको पलट के दूसरी तरफ भी पानी लगाएंगे। काफी सारा पानी लगाना है दूसरी तरफ भी ताकि अच्छे से गीला हो जाए। अब हम तवे को करेंगे गरम। तवा काफी गरम होना चाहिए जब हम उसके ऊपर कुलचा रखें। ये देखिए किस तरह से इसमें से आवाज आई, क्योंकि तवा बहुत ज्यादा गर्म था। तो अब हम इसी तरह से इसको दो या तीन मिनट के लिए मीडियम आंच पर पकाएंगे और फिर हम तवे को पलट लेंगे गैस के ऊपर और चारों तरफ से इसे अच्छे से पकाएंगे ताकि हमारा कुलचा अच्छे से अंदर तक पक सके। काफी मोटा कुलचा है ये, तो थोड़ा सा टाइम लगेगा अच्छे से पकने में, ज्यादा जलना भी नहीं चाहिए। और हमारा कुलचा बनकर तैयार है। अब इसे निकाल लेते हैं। नीचे पानी लगाया था तो इसलिए थोड़ा सा टाइम लगेगा निकालने में, पर ये आराम से निकल जाएगा। तवे पे से कुलचे को निकाल कर आप दोनों साइड से देख लीजिए। अगर आपको कहीं से भी कच्चा लग रहा है तो आप डायरेक्ट गैस पे भी इसे थोड़ा सा पका सकते हैं। तो देखिए हमारा कुलचा बन चुका, पीछे से भी अच्छे से पका हुआ है ये, और देखिए कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। अब इसके ऊपर रखते हैं थोड़ा सा बटर। जो मेथी का टेस्ट है कुलचे में ऊपर लगी हुई, ये बहुत अच्छा आएगा। और ये देखिए कितना गर्म है। हम इसको हाथ की मदद से थोड़ा सा बचूर लेंगे ताकि ये थोड़ा सा Chur chur naan जैसा लगे और इसके अंदर एक परफेक्ट लेयर्स दिखाई दें। ये देखिए कितना अच्छा दिखाई दे रहा है। आप इसे इसी तरह से सर्व करें या फिर इसे छोले के साथ सर्व करें। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। ये देखिए कितने अच्छे से लेयर्स दिखाई दे रही हैं इसके अंदर और स्टफिंग भी भरी हुई है। मेरी रेसिपी देखने के लिए थैंक यू.